Everyone, good morning and welcome back to my new vlog. ये जो वीडियो है ना, ये सोमवार का वीडियो है, जिस दिन सासू माँ जो है वापस चली गई थी और यहाँ पर मैं जो है बच्चों के लिए नाश्ते की कर रही थी तैयारी। तो मैंने आलू वगैरह बॉईल कर दिए थे और बस फटाफट से मैं उनको छीलने लगी हूँ और हाथ के साथ साथ मेरा मुंह भी बहुत चल रहा है क्योंकि बच्चों के साथ चिल्लाना पड़ता ही है। आप कितना भी कोशिश कर लो ना कि शांति से रह के नाश्ता बनाओगे, बट पॉसिबल नहीं हो पाता है क्योंकि माँ जब तक चिल्लाए नहीं तब तक जो काम है ना वो टाइम पे नहीं हो पाता है। आज मुझे ये भी था कि शायद मुझे बच्चों को जो है छोड़ने के लिए जाना पड़े, तो इस वजह से भी मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी सारी चीज़ें कर रही थी। तो आलू तो मैंने सुबह ही बॉईल कर दिए थे, बस यहाँ पर देखिए आलू छीलने के बाद मैंने उन्हें अच्छे से जो है ना मैश्ड कर दिया है। उसके बाद अब मैं इसमें जो ड्राई मसाला होता है वो ऐड करूँगी और थोड़ा सा जो है हरा नमक वो भी ऐड करूँगी। तो सारी चीज़ें ऐड करने के बाद इसको मैं कर दूँगी अच्छे से मिक्स और उसके बाद मैं बनाऊँगी दोनों बच्चों के लिए गर्मा गर्म आलू के पराठे। आज मेरा ये था कि सिर्फ बच्चों के लिए नहीं, सबके लिए ही आलू के पराठे बनेंगे क्योंकि आज हस्बैंड का जो है ना वर्क फ्रॉम होम था, उन्हें घर से ही काम करना था। आलू के पराठों के लिए ना मैंने सरसों का ऑयल जो है थोड़ा सा गर्म कर लिया है। सर्दी है ना तो घी के पराठे थोड़े से अजीब लगते हैं, तो सरसों के तेल को तेज़ गर्म कर लो, उसके बाद पराठे बनाओ ना तो पराठे बहुत टेस्टी बनते हैं। और ये चीज़ ना मैंने बहुत बार नोटिस की है कि रिफाइंड से ज़्यादा टेस्टी पराठे जो है ना सरसों के तेल के बनते हैं, बशर्ते सरसों का तेल जो है वो थोड़ा गर्म होना चाहिए, वरना उसकी जो एक कच्ची सी स्मेल आती है ना फिर वो अच्छी नहीं लगती है। तो बस यहाँ पर जो है मैंने फटाफट से बच्चों के लिए पराठे बनाने शुरू कर दिए हैं। तो नाश्ते के लिए तो बच्चों ने मना कर दिया था कि मम्मा हम खा के नहीं जाएंगे कुछ भी, हम लोग सिर्फ एक एक बनाना खा के जाएंगे। तो बस मुझे इनके लिए जो है अभी फ़िलहाल स्कूल के लिए ही पराठे बनाने हैं और उसके बाद मैं इनका जो है टिफ़िन पैक करूँगी। दिन मैं आलू का पराठा बनाती हूँ ना, उस दिन होता ये है कि मैं वंशिका के लिए ना एक पराठा एक्स्ट्रा रखती हूँ क्योंकि वंशिका की फ्रेंड को आलू के पराठे बहुत अच्छे लगते हैं। तो नॉर्मली वंशिका एक ही आलू का पराठा ले जाती है, वेदांश दो ले जाता है। तो उस दिन मुझे दो रखने पड़ते हैं कि होता है ना बच्चों को शेयर करने का मन करता है अपनी फ्रेंड्स के साथ, इस वजह से। तो वंशिका के लिए मैं पराठे रखूँगी मूली के अचार के साथ। आज दही नहीं थी मेरे पास, इस वजह से जो है मैंने मूली का अचार उसको दिया। वेदांश तो नॉर्मल खा लेता है, उसको ना तो अचार की ज़रूरत होती है ना ही दही की, बस आ, कोई भी स्टफ्ड पराठा होना चाहिए, वो बिना किसी चीज़ के साथ जो है उसको खा लेता है। तो ये जो मूली का अचार है ना, ये भी मम्मी जी ने बनाया हुआ था, बल्कि ये ख़त्म भी होने वाला है। तो कुछ अचार ऐसे होते हैं ना जो जल्दी जल्दी खाए जाते हैं, उनमें से एक मूली का अचार भी होता है। तो बस यहाँ पर देखिए मैंने जो है दोनों बच्चों के कर दिए हैं टिफ़िन पैक और जब तक मैं इनके टिफ़िन पैक कर ही रही थी इतनी देर में बच्चों के पापा का भी मेरे लिए फ़ोन आ गया था कि बच्चों को जो है नीचे भेज देना, मैं जो है टाइम पे पहुंच जाऊंगा तो मैं बच्चों को जो है नीचे मिल जाऊंगा।
अब यहाँ पर क्या करना था, मुझे बच्चों की वाटर बॉटल नहीं मिल रही थी। एक्चुअली वो इसलिए नहीं मिल रही थी क्योंकि वो मैंने धो के रखी थी और वो थी बास्केट के बिल्कुल नीचे, बर्तनों के नीचे दबी हुई थी। तो अभी मेरे पास थोड़ा सा टाइम था तो मैंने साथ के साथ बर्तन भी अरेंज कर दिए और बच्चों की वाटर बॉटल को भी फिल कर दिया है। अब एक तीर से दो शिकार हो गए, बर्तन भी अरेंज हो गए और साथ के साथ जो वाटर बॉटल है वो भी जो है मैंने फिल करके बच्चों को दे दी है। देखिए वेदांश ना अब खुद से रेडी होने लगा है। तो पहले जैसे कि मैं उसको ना तैयार करती थी, लेकिन अब वो कोशिश करने लगा है तो खुद से तैयार हो जाता है। थोड़ा बहुत उसको दिक्कत होती है जैसे टाई वगैरह लगाने में, तो वहाँ पर मैं उसकी हेल्प कर देती हूँ। लेकिन अब वो कहता है कि मम्मा आप ना मुझे रेडी मत किया करो, आप बस इतना किया करो कि मुझे मेरे टाइम से और पंद्रह बीस मिनट पहले उठा दिया करो ताकि मैं अपने आप रेडी हो जाऊँ। तो वेदांश का टाइम टेबल अब लग रहा है सुबह, जो चीज़ इसको रात को करनी चाहिए थी ना वो ये कर रहा है अभी, क्योंकि रात को तो चिप्स खाने से फुर्सत नहीं थी। लगा लो जल्दी लगा बेटा। और वंशिका हो गई है रेडी? हो गई रेडी? वंशिका तो जल्दी कर ही लेती है सारा काम, फटाफट से कर लेती है ना। हाँ मेरी लाडली बेटी, और टाइम हो गया नौ बज के बीस मिनट। चलो चलो आराम से, कोई बात नहीं, जाओ स्टेयर से, स्टेयर से जाना है ना। चलो बाय बाय। वहाँ तो पापा मिल जाएंगे, नीचे पापा होंगे, ठीक है? आराम से जाना वेदांश, गिर मत बेटा, आराम से जा। दोनों बच्चे निकल गए हैं स्कूल के लिए। बच्चों के पापा ना उनका नीचे वेट कर रहे हैं, तो वो उनको बस स्टॉप पर ही मिलेंगे। एक्चुअली हुआ ये था कि ये गए थे मोहन नगर मम्मी जी को कैब में बिठाने के लिए, क्योंकि ना अगर यहाँ से डायरेक्ट कैब करते हैं ना हरिद्वार तक की तो काफ़ी ज़्यादा चार्जेस होते हैं, मतलब साढ़े तीन हज़ार चार हज़ार तक जो ओला उबर वाले ले लेते हैं। लेकिन जो मोहन नगर से कैब चलती है ना तो उसमें जैसे होता है ना चार सवारी बैठती हैं तो पर सवारी सिक्स हंड्रेड या फाइव हंड्रेड ऐसे लेते हैं। तो इसलिए ये पहले मोहन नगर गए, वहाँ से मम्मी जी को जो है कैब में बिठाया होगा और अभी ये वापस आ गए। तो एक घंटा लग गया इन्हें जाने में भी पौन घंटा लगा था और आने में भी पौन घंटा लगा है। तो बस इसीलिए वो वेट कर रहे हैं नीचे। तो चलिए बच्चे भी निकल गए हैं और बच्चों के पापा का तो आज वर्क फ्रॉम होम है, तो अब मैं बनाती हूँ चाय। अभी तक चाय नहीं पी है, सुबह से छः बजे से उठ चुकी हूँ लेकिन एक भी चाय नहीं पी है तसल्ली वाली। चलिए चाय बनाते हैं, उसके बाद आप लोगों से मिलते हैं। पर मैं आपको सीधे मंगलवार की शाम को मिल रही हूँ। मंडे को सुबह के बाद मैंने कोई भी वीडियो शूट नहीं किया क्योंकि मेरा मूड बिल्कुल भी ठीक नहीं था, पूरा मूड मेरा ख़राब था। एक्चुअली हुआ ये था कि मेरी हो गई थी हस्बैंड के साथ बहस, और पता है क्या होता है जब इस तरीके से बहस होती है ना थोड़ी सी, तो उसका सारा effect जो है ना मेरे काम पे और मेरे मूड पे पड़ता है। तो जिस दिन भी कभी ऐसी बहस हो जाती है ना तो फिर पूरा दिन एक तो मेरा मूड बहुत ज़्यादा ख़राब रहता है। मूड ख़राब होने के साथ साथ क्या होता है ना कि मैं व्लॉग भी शूट नहीं कर पाती हूँ।
तो आ, मुझे ना ये चीज़ बहुत ख़राब भी लगती है कि यार ये नहीं होना चाहिए, मतलब effect काम पे नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन मेरे साथ होता है ना जाने क्यों, और शायद मेरे साथ ही नहीं सभी के साथ होता है। जब आप दिल से खुश नहीं हो या आपका मूड ठीक नहीं है ना, तो आपका फिर किसी भी काम को करने का मन नहीं करेगा। तो पूरा मंडे मैंने अपने सारे काम निपटाए थे अपने टाइम पे, लेकिन मेरा कुछ भी शूट करने का मन नहीं हो रहा था। दिमाग में ना कुछ चीज़ें चलती रहती हैं। तो बस फिर ट्यूसडे को मेरा माइंड थोड़ा सा ठीक हुआ, फिर मैंने ये सोचा कि नहीं, अभी मैं जो है ना कुछ भी effect अपने आ, मतलब आ, काम पे नहीं पड़ने दूंगी। तो सोमवार का दिन तो जैसा गया वैसा गया। फिर मंगलवार को मैंने अपना मूड ठीक किया, और मेरा मूड ठीक करने का सबसे अच्छा जो उपाय होता है वो ये होता है कि जब भी मुझे गुस्सा आता है या किसी वजह से मैं डिस्टर्ब होती हूँ ना, तो मैं ना कुछ मीठा खाती हूँ, तो मेरा मूड ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो मैंने ऐसे ही किया, बच्चे स्कूल से आए, उसके बाद हमने मंगवाए गुलाब जामुन, थोड़े से गुलाब जामुन खाए और बस मूड फिर से ठीक हो गया। उसके बाद मैं लग गई अपने कामों में। तो मैंने जो है सबसे पहले कपड़े लगा दिए थे क्योंकि वो धुलने के लिए थे। उसके बाद ये थोड़े से कपड़े थे तो इनको फोल्ड करके इनकी जगह पे अरेंज कर दिया था, और साथ ही साथ प्रेस के कपड़े थे जो कि मैंने रख दिए थे अलग। अब यहाँ पर बस काम कर रही थी, इतनी देर में वंशिका के पापा भी घर आ गए थे। अच्छा, डिनर की मुझे कोई टेंशन थी नहीं क्योंकि दोपहर में जो है ना दाल बनाई थी तो दाल भी रखी हुई थी, और सुबह मैंने ना आलू बैंगन की सब्ज़ी बनाई थी, तो दोनों ही चीज़ मेरे पास रखे हुए थे। तो जब दाल भी रखी होती है और सब्ज़ी भी रखी होती है ना, तो फिर मैं फालतू सब्ज़ी रात को नहीं बनाती हूँ। तो यहाँ पर ना गुड़ लेकर आए थे हम लोग, ये गुड़ भी मम्मी जी ही लेकर आई थी जिस दिन आ, हम लोग गए थे ना आ, उनके जाने से एक दिन पहले मार्केट। तो यहाँ एक किलो गुड़ आया हुआ था, तो बस इसको जो है मैं तोड़ तोड़ के बॉक्स में रख रही हूँ। तो तोड़ के रख दो ना तो खाने में इजी रहता है। और ये गुड़ का जो डब्बा था वो पूरा भर गया था, तो थोड़ा सा गुड़ बचा, उसको मैंने एक छोटे बॉक्स में जो है तोड़ के डाल लिया। और लास्ट का पीस तो आपको पता ही है कि सीधा मुंह पे जाता है, तो ये देखिए थोड़ा सा बचा था वो मैंने खा लिया है। अभी गुड़ वगैरह जो है उनको उनकी जगह पे रखने के बाद मैं गूंदूंगी आटा, क्योंकि सब्ज़ी मेरे पास रखी थी, दाल रखी थी, तो मुझे सिर्फ रोटी बनानी थी। और वंशिका का मूड था कि आज वो घी और गुड़ के साथ रोटी खाएगी। मुझे याद है कि हम लोग भी ना बचपन में गुड़ और रोटी खाते थे, बहुत खाते थे। मतलब घी तो हम लोग नहीं लेते थे, लेकिन हाँ सिंपल सी बासी रोटी और गुड़, इतना स्वाद लगता था ना वो उस टाइम पे। मतलब बचपन की कुछ यादें होती है ना, फिर जब बच्चे वो सारी चीज़ें करते हैं ना तो उनको देख के ना वो यादें जो है ताज़ा हो जाती है। तो यहाँ पर देखिए वंशिका ना अपने लिए गुड़ जो है ना उसको ग्रेट कर रही है ताकि वो अच्छे से जो है उसका चूरा बन जाए और फिर घी के अंदर जो है उसको डाल के खाएगी। और यहाँ पर मैं जो है गर्मा गर्म रोटी बना रही हूँ। थोड़ा सा घी जो है मैंने वंशिका के लिए अलग से निकाल दिया है, उसको मैं लास्ट में तवे के ऊपर रख दूँगी।
घी जो है ना अच्छे से मेल्ट हो जाए। और इधर जो है जब तक मैं रोटी बना रही थी तब तक वंशिका जो है अपने पापा के लिए खाने की प्लेट लगा रही थी। मतलब सब्ज़ी वगैरह तो मैंने रख दी थी, उसको मैंने बोला था कि अचार और इसमें रख दो, तो वो इतना जो काम है मेरे साथ करवा देती है। तो बस मैं यहाँ पर रोटी बनाऊँगी और वंशिका का काम होगा कि वो अपने पापा को जो है खाना दे दे। तो इस तरीके से जो है ना वो मेरी हेल्प करा देती है। तो ये होता है कि जब भी मैं खाना बनाती हूँ तो पहली प्लेट जो है ना वंशिका की लगाती हूँ, लेकिन आजकल ना बच्चों का जो रूटीन है वो पूरी तरीके से बिगड़ा हुआ है, सिर्फ टाइमिंग की वजह से, क्योंकि लेट वो स्कूल जाते हैं और घर आते आते उनको जो है साढ़े तीन बज जाते हैं। खाना खाते खाते जो है ना फिर वही चार बजे का टाइम हो जाता है। तो क्योंकि सारी चीज़ें लेट हो जाती है तो फिर बच्चे जो है ना रात का खाना भी लेट ही खा रहे हैं आजकल। तो इसीलिए वंशिका ने बोला था कि मम्मा पहले सबको खाना दे दो, उसके बाद आप मुझे खाना देना। अब यहाँ पर रोटियाँ बन चुकी है और साथ में मैं कर रही हूँ सुबह के लिए तैयारी। एक कमेंट भी आया था कि दी बहुत दिनों से आपने काले वाले जो चने हैं वो नहीं बनाए हैं, तो मैं चने ही भिगा रही हूँ। बस ये काले नहीं हरे वाले चने हैं, मतलब काले वाले ही चने जो थोड़ा सा पहले ही शायद उनको तोड़ लेते हैं, तो इनको मैं भिगा रही हूँ। हस्बैंड बहुत पहले जो है ये वाला पैकेट लेकर आए थे, ये फ्रिज में रखा हुआ था, तो मुझे अचानक से याद आ गया, तो मैंने उसको भिगा दिया है और यहाँ पर जमा दी है सुबह के लिए दही। अब हुआ ये कि इस सर्दी में ये मेरे साथ दूसरी बार हो रहा है। मैंने बहुत अच्छे से जो है दूध को गर्म करके दही जमाई थी, अच्छे से जो है कपड़ों से भी ढक दिया था, लेकिन जब मैं सुबह उठ के देखा ना तो वो बिल्कुल भी नहीं जमी हुई थी। मुझे नहीं पता किस चीज़ में प्रॉब्लम थी, दही के जामुन में प्रॉब्लम थी या दूध में, या फिर शायद ठंडा रात को ज़्यादा था। तो मुझे इतना ज़्यादा बुरा लगता है ना जब इस तरीके से दूध ख़राब हो जाता है। आ, करीब एक लीटर दूध रहा होगा जो ख़राब हो गया था सुबह। तो अभी मैंने सोचा है कि अभी थोड़ा सा जब तक मौसम ठीक नहीं होता ना मैं दही नहीं जमाऊंगी। हो सकता है कभी-कभी दूध में प्रॉब्लम हो जाती है या कभी शायद दही के जामुन में भी प्रॉब्लम हो जाती है, तो इस वजह से ये हुआ होगा। बट अब मैं रिस्क नहीं लूँगी थोड़े से दिनों तक। अब बारी आती है बर्तन वॉश करने की, तो डिनर वगैरह सबका हो चुका था और बस बास्केट करूँगी सबसे पहले खाली। उसके बाद थोड़े से ही बर्तन थे जिनको कि मुझे धोना है, और जब बर्तन मैं धोने लगी ना तो मैंने देखा कि हमारा गीज़र दोबारे से जो है बंद हो गया है, मतलब वो ऑन ही नहीं हो रहा था। काफ़ी कोशिश करी मैंने उसको ऑन करने की। कभी-कभी क्या होता है जो हमारा मीटर है ना उसमें भी कुछ दिक्कत हो जाती है, तो उस वजह से भी ना जो गीज़र वगैरह है वो बंद हो जाते हैं, काम करना बंद कर देते हैं। तो लेकिन वहाँ से भी ठीक नहीं हुआ, तो मैं यहीं पर देख ही रही थी। मैं दो तीन बार गई बट वो नहीं हुआ सही, और इतनी रात को इलेक्ट्रीशियन मिलना भी मुश्किल था, तो फिर जो है ठंडे पानी से ही बर्तन वॉश करने पड़े। चलिए आज रात का काम तो चल जाएगा, लेकिन कल जो है सुबह गीज़र को जो है मैं ठीक करवा ही दूँगी।
तो बस इसी के साथ जो है अपने इस वाले वीडियो का भी मैं एंड करूँगी। तो ये था छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक ले bye bye, take care and good night.